राम राम भाई लोग, अभी काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब पे एक वीडियो वायरल हो रहा है कि उसमें Manoranjan Grand जो है ये चैनल्स आपका भोजपुरी होने जा रहा है एक अप्रैल से। क्या वाकई में आपका ये भोजपुरी होने जा रहा है? तो इसके विषय में तमाम जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे, आपके साथ डिटेल्स शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए जो है इसी तरह की ट्रू टैग और डाउट क्लियर कर देने वाला वीडियो हमेशा की तरह बनाते आ रहा हूं और आगे भी बनाता रहूंगा। देखिए, Manoranjan Grand के विषय में अगर मैं थोड़ी सी बात करूं तो Manoranjan Grand आपका एक चैनल लॉन्च हुआ था जो कि जनरल इंटरटेनमेंट के कैटेगरी में इसको लॉन्च किया गया था, जिस पे आपको टीवी शो की बात की गई थी कि इस चैनल्स पे आपको केवल टीवी शो ही दिखाए जाएंगे। जब ये चैनल्स लॉन्च हुआ था, इनको लाइसेंस मिल गया था, तो ये चैनल्स जो है सहारा वन के जितने भी पुराने शो होते हैं वो शो के राइट्स इन्होंने खरीद लिया था। उसके बाद जब ये चैनल्स लॉन्च हुआ आपके डीडी फ्री डिश में ई ऑक्शंस के प्रक्रिया के द्वारा, तो इस चैनल्स पे जो है आपको पुराने चैनल्स दिखाए जाने लगे, जैसे विष्णु पुराण की मैं बात कर लूं, उसके बाद यहाँ पे चंद्रकांता दिखाया जाने लगा, बहुत सारे पुराने पुराने शो दिखाए जाने लगे जो कि आपके सहारा वन पे दिखाए जाते थे। उसके बाद बीच में खबर आई कि ये चैनल्स जो है सिफारिश करने लगा कि शो के राइट्स दे दे कि जो मैं अपने चैनल्स पे पब्लिश कर सकूं, लेकिन यहाँ पे जी मीडिया जो है इनको राइट्स नहीं दिया अपने शो के, क्योंकि जी मीडिया जो है खुद ZeeAnmol उसके पास चैनल्स था जो कि फ्री टू एयर था, फिर उसको रीबैक कर लिया गया, फिर से अभी चौवालीस ऑक्शंस में वापस आ रहा है, तो इसलिए उनको जो है राइट्स नहीं मिला उनके शो के। उसके बाद फिर यहाँ पे जो है Manoranjan Grand के पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बचा, बस सहारा वन के शो को दिखाने के अलावा। और अभी की अगर मैं बात करूं, जितने भी सहारा वन के शो होते हैं सारे शो जो है लगभग लगभग सारे व्यक्ति ने देख रखा है। क्या आपने अगर Manoranjan Grand को देखते हो, उसके ऊपर जो भी शो दिखाया जा रहा है, क्या आपने वो शो को देखा है? आपने उस शो को देखा है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा कि उसमें से आपने किस किस शो को जो है यहाँ पे देखा है। तो यहाँ पे जितने भी सहारा वन के शो हैं पुराने वाले वो दिखाए जा रहे हैं। तो ऐसे में आप मुझे ये बताओ कि जब उस चैनल्स पे पुराने शो दिखाए जा रहे हैं, उस चैनल्स का कोई ग्रो हो ही नहीं रहा है, कंपनी जो जो लाइसेंस लिया है पैसे इन्वेस्ट करके, राइट्स खरीदा है पैसे इन्वेस्ट करके, और वो टी आर पी रेटिंग लिस्ट में दूर दूर तक कहीं नामो निशान नहीं है, तो ऐसे में क्या करेगी कंपनी? अगर आपके साथ अगर इस तरह का सिचुएशन हो जाए, आप मार्केट में एक दुकान लगा लिए हो और उस दुकान में बिक्री हो ही नहीं रहा है और आप तरह तरह के सामान ला ही नहीं रहे हो जो कि मार्केट के अकॉर्डिंग होता है, आपके पास पुराना ही सामान है, तो कौन परचेज करेगा? कोई नहीं खरीदेगा। ठीक उसी तरह से यहाँ पे इस चैनल्स के साथ भी वही हो रहा है, ये पुराने चैनल्स को बार बार परोस रहे हैं, लोग उसे देख ही नहीं रहे हैं। लोगों को स्वाद लगेगा तब तो चैनल्स वहां पे कुछ नए ढंग के शो दिखाए जाएंगे, तब तो इस चैनल्स पे बना रहेगा, उनकी टी आर पी तब तो बढ़ेगी। तो ऐसे ने कंपनी एक बड़ा कदम यहाँ पे लिया है, क्योंकि डीडी फ्री डिश एक ऐसा माध्यम है जहां पे कोई भी प्राइवेट हो या फिर डीडी फ्री डिश के लिए कोई स्पेशल कंपनी खड़ी हो जाए जो चैनल्स लॉन्च करना चाहता है, तो डीडी फ्री डिश ही एक ऐसा माध्यम है जहां पे वो लोगों के बीच में अपना एक इमेज बना सकता है, ऑडियंस बना सकता है, ताकि दोस्तों उनको एक अच्छा खासा सब्सक्राइबर मिल जाए, उनके व्यूवर मिल जाए उस चैनल्स को देखने के लिए। तो यहाँ पे जितने भी बड़ी कंपनी प्राइवेट है, जब भी वो चैनल्स लॉन्च करती है तो सबसे पहले कम से कम एक साल के लिए जो है वो डीडी फ्री डिश पे आती ही आती है। तो क्यों ज्यादा वो पैसा कमाएंगे, ज्यादा मुनाफा होगा, तो कंपनी ज्यादा ग्रो करेगी। तो उसी तरह से यहाँ पे मनोरंजन ग्रैंड ने, सच है ये खबर कि उन्होंने फैसला ले लिया है कि एक अप्रैल दो हज़ार बीस से जो है वो अपने चैनल्स को रीब्रांड करने जा रही है भोजपुरी चैनल्स में, जिसमें आपको Bhojpuri movies, Bhojpuri T V show आपको दिखाए जाएंगे। क्योंकि मनोरंजन ग्रैंड के एक ऑलरेडी जो है भोजपुरी चैनल्स है जिसपे आपको मूवीज दिखाए जाते हैं, जो कि टी आर पी रेटिंग list में अभी top three, top four, top five आता ही आता है। तो इसी तरह से इन्होंने जो है एक दाव खेला है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो है काफी ज्यादा लोग यहाँ पे क्षेत्रीय भाषा को प्रायोरिटी देते हैं, तो इस तरह से जो है मनोरंजन ग्रैंड को भी अच्छा खासा व्यूवर मिलेगा। ये बात सच है कि मनोरंजन ग्रैंड जो है आपके एक अप्रैल से जो है क्षेत्रीय भाषा में कन्वर्ट होने जा रहा है। अगर इसके रिगार्डिंग और भी कोई भी जानकारी निकल करके आएगी तो वीडियो हमारे चैनल पे आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और आपके मन में जो भी क्वेश्चन हमारे लिए जो भी सजेशंस होगा कमेंट बॉक्स आप ही के लिए जाइए, भर भर के कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल के साथ जुड़ जाइए, बेल के आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और लाइक तो जरूर करना है, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करोगे तो मैं मोटिवेट होता हूं और भी वीडियो बनाने लगता हूं। आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा कि इस चैनल के प्रति आपकी क्या राय है, क्या इसे कन्वर्ट होना चाहिए भोजपुरी में, क्या इसे कन्वर्ट नहीं होना चाहिए, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाओ फटाफट बताओ। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के दोस्तों वंदे मातरम, भारत माता की जय।